सब्सक्राइब कीजिए Af study class channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम प्रश्नावली 12.1 का प्रश्न नंबर 2 हल करेंगे। पीछे वाली वीडियो मैंने आपको प्रश्न नंबर 1 बता दिया था। अगर वो आपने अभी तक वीडियो नहीं देखी तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Playlist का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप पीछे वाली वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए हम प्रश्न नंबर 2 को हल करते हैं। इसमें दिया गया है किसी फ्लाईओवर के त्रिभुजाकार दीवार को विज्ञापनों के लिए प्रयोग किया जाता है। दीवार की भुजाओं की जो लंबाइयां हैं वो 122 मीटर है, 22 मीटर है और 120 मीटर है। इस विज्ञापन से प्रतिवर्ष हर साल 5000 रुपए प्रति मीटर स्क्वायर की प्राप्ति होती है। मतलब कि ये जो विज्ञापन है, इन विज्ञापन से 5000 रुपए हर वर्ष कमाए जाते हैं, लेकिन वो 5000 रुपए प्रति मीटर स्क्वायर की दर से कमाए जाते हैं। एक कंपनी ने एक दीवार को विज्ञापन देने के लिए 3 महीने के लिए किराए पर लिया। उसने कुल कितना किराया दिया? तो हमें 3 महीने का जो किराया है वो इसमें निकालना है। यहाँ पर जो ये फ्लाईओवर बना हुआ है, इसकी जो विज्ञापन वाली जो दीवारें हैं वो त्रिभुजाकार है। मतलब कि ये जो भाग है इसका, इस भाग के ऊपर विज्ञापन है और इधर इधर भी ऐसा ही है, ये त्रिभुज बना हुआ है, ये त्रिभुज है, तो इसके ऊपर विज्ञापन के लिए प्रयोग किया जाएगा, मतलब कि इस पे ऐड दिए जाएंगे। तो ये जो त्रिभुज है, इस त्रिभुज के ऊपर अगर ये ऐड करते हैं, यानी कि विज्ञापन के लिए इसको काम में लेते हैं, तो इसका 3 महीने का किराया कितना दिया जाएगा वो हमें निकालना है। तो पहले हमें क्या करना होगा कि इस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना है वो हम निकालेंगे, क्योंकि ये जो इतना बड़ा त्रिभुज है यहां से लेके यहां तक, इस त्रिभुज का ये क्षेत्रफल कितना है, ये क्षेत्रफल हमें निकालना पड़ेगा। उसके बाद में इसका हम किराया निकालेंगे। तो सबसे पहले हम ये मान लेते हैं कि इसकी जो लंबाई चौड़ाई ऊंचाई है, तो लंबाई 122 मीटर है, चौड़ाई 120 मीटर है और इसकी जो ऊंचाई है वो 22 मीटर है। और हीरोन के सूत्र से हम इसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। हीरोन के सूत्र में क्या होता है कि 3 भुजाएं होनी चाहिए, तो एक ये है, दो दूसरी ये है और तीसरी ये। इसको ए मान लेंगे, ये बी मान लेंगे, ये सी मान लेंगे। तो यहां पर लिख देंगे माना ए बराबर, ए बराबर हम मान लेंगे 122 मीटर, 122 मीटर, और बी बराबर मान लेंगे 120 मीटर और सी का मान मान लेंगे 22 मीटर, ये हो जाएगी 22 मीटर। तो ए बी सी का मान होगा तभी हम हीरोन का सूत्र लगा सकते हैं और क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं त्रिभुज का। तो यहाँ पर ए बी सी का मान है, मतलब कि त्रिभुज की तीनों भुजाओं का मान दिया गया है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हीरोन के सूत्र से आपको अगर क्षेत्रफल निकालना है तो उसका हम अर्ध परिमाप ज्ञात करेंगे, मतलब कि एस का मान। तो यहां पर हम लिखेंगे अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप।
अर्ध परिमाप आपको ज्ञात करना है, कैसे होगा? तीनों भुजाओं को प्लस करना है। तीनों भुजाएं कौन सी है? 122 प्लस 120 प्लस 22, तीनों को प्लस करना है और भाग देना है इसके अंदर 2 का। तो ये आ जाएगा दो सौ चौसठ, दो सौ चौसठ बटे आ जाएगा 2, तो अर्ध परिमाप आ जाएगा 132 मीटर। दो सौ चौसठ में 2 का भाग देंगे 132 आ जाएगा। तो ये इसका अर्ध परिमाप हो गया, यानी कि एस का मान हो गया। अब हम लगाएंगे हीरोन का सूत्र। तो हीरोन का सूत्र क्या है, मैं यहां पर लिख देता हूं। हीरोन का सूत्र है अंडर रूट में एस, फिर एस माइनस ए, फिर से लिखेंगे एस माइनस बी और फिर लिखेंगे एस माइनस सी। ये हीरोन का सूत्र, इससे हम त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं। तो एस का मान तो 132 है, जहां पर भी एस है वहां पर 132 लिखना है। ए बी सी इसका मान यहां पर मैंने लिख रखा है, तो वो मान हम ए बी सी का लिख देंगे। तो एस का मान सबसे पहले हम अंडर रूट, यहां पर एस का मान लिखेंगे 132, ब्रैकेट में फिर से लिखना है 132 माइनस ए, ए का मान 122 है, फिर ब्रैकेट एस माइनस बी, तो एस का मान 132 माइनस बी का मान 120, ये लिख देंगे। फिर हम लिखेंगे एस माइनस सी, एस का मान 132 और माइनस सी का मान है 22। सभी मान लिखने के बाद में इसको हल कर लेंगे। तो यह आ गया अंडर रूट 132 गुणा 132 माइनस 122, यह आ जाएगा 10 गुणा में 132 माइनस 120 करेंगे तो ये 12 आ जाएगा, और गुणा में 132 माइनस 22 करेंगे तो 110 आ जाएगा। अब देखिए इसको रूट निकालना है, तो रूट निकालने के लिए आप इसको इस तरह से लिख सकते हो ताकि रूट निकालने में आपको कोई दिक्कत ना हो। 132 से इसको हम लिख सकते हैं 11 गुणा में 12, ये लिख सकते हैं। अगर 11 को 12 से गुणा करते हैं तो 132 ही होता है, तो इसको ऐसे लिख देंगे। ये जो 10 है उसको 10 लिख दिया, 12 को हमने 12 लिख दिया, 110 को हम लिख सकते हैं 11 गुणा 10। आगे हल करेंगे तो 11 देखिए कितनी बार है, 11 दो बार है तो एक बार रूट से बाहर आ जाएगा, फिर गुणा 12 भी दो बार है तो ये 12 आ जाएगा, 10 भी दो बार है तो ये 10 आ गया। अब 12 को 11 से गुणा करेंगे तो 132 ही होते हैं और 132 के एक जीरो लगा देंगे, मतलब कि 10 से गुणा करना। तो इसका जो उत्तर आएगा वो आएगा 132 और इसके लगा देंगे जीरो, 1320 मीटर स्क्वायर। ये इस त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा। अब इस त्रिभुज का हमने क्षेत्रफल निकाल लिया, जिसके ऊपर ऐड करना है, यानी कि विज्ञापन के लिए इसको प्रयोग करना है। तो इसके पूरे के ऊपर विज्ञापन करेंगे ये। लेकिन यहां पर जो लिखा है कि इस विज्ञापन से प्रति वर्ष, मतलब हर साल पांच हजार रुपए प्रति मीटर स्क्वायर की प्राप्ति होती है। मतलब कि अगर इसको एक साल के लिए किराए पर लिया जाए इस त्रिभुज को, मान लीजिए ये त्रिभुज है, तो इतने से भाग का ये पाँच हजार रुपये देते हैं। फिर इतना ही भाग दोबारा काम में लेंगे, मतलब एक मीटर स्क्वायर ये भाग काम में लेंगे, फिर एक मीटर स्क्वायर। तो इस तरह से इसमें इसके अंदर कितने मीटर स्क्वायर होते हैं, क्षेत्रफल कितना मीटर स्क्वायर हो गया, तो इसका पूरा क्षेत्रफल है वो 1320 मीटर स्क्वायर है। अब हम इसका जो किराया है वो ज्ञात करेंगे। तो किराया ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम ये लिखेंगे यहाँ पर कि एक वर्ष का किराया, एक वर्ष का किराया, एक वर्ष का जो किराया है वो आता है पांच हजार रुपये, पांच हजार रुपये। लेकिन ये प्रति मीटर स्क्वायर है, एक मीटर स्क्वायर के हिसाब से। तो एक वर्ष का मतलब हो गया बारह महीने। अगर हम निकालते हैं यहां पर एक महीने का, एक माह का किराया या एक महीने का किराया, एक माह का किराया, तो एक महीने का किराया कितना होगा, पांच हजार बट्टे में आ जाएगा बारह, क्योंकि बारह महीने का किराया पांच हजार रुपये, तो एक महीने का किराया पांच हजार बटे बारह रुपये प्रति मीटर स्क्वायर। हमें यहाँ पर तीन महीने के लिए जो किराए पे दिया गया है तो तीन महीने का किराया निकालना है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे तीन माह का किराया। तीन माह का जो किराया है वो कितना होगा, तो पांच हजार बट्टे में बारह है और गुणा में तीन लिख देंगे। तीन का भाग इसमें जाता है चार बार, तो ये आ जाएगा पांच हजार बटे चार रुपए प्रति मीटर स्क्वायर की दर से। मतलब एक मीटर स्क्वायर का इतना रुपए तीन महीने के लिए किराया दिया जाएगा। अगर एक मीटर स्क्वायर का इतने रुपए है पांच हजार बटे चार रुपए एक मीटर स्क्वायर का, तो तेरह सौ बीस मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल इस त्रिभुज पूरे का, तो इस पूरे का किराया कितना होगा तीन महीने के लिए, वो हम ज्ञात करेंगे। तो यहां पर हम लिखेंगे कि तेरह सौ बीस मीटर स्क्वायर का किराया, ये क्या है, एक मीटर स्क्वायर का है, पांच हजार बटे चार रुपए। और हमारा जो क्षेत्रफल है हमने जो निकाला है वो कितना है, तेरह सौ बीस मीटर स्क्वायर। तो तेरह सौ बीस मीटर स्क्वायर का किराया कितना होगा, तो एक मीटर स्क्वायर का कितना है, पांच हजार बटे चार है, तो तेरह सौ बीस का कितना होगा, तो गुणा में कर देंगे हम तेरह सौ बीस। अब इसमें देंगे चार का भाग, तो तेरह में जाएगा तीन बार और फिर यहाँ पर एक इसके पास में आ जाएगी बारह हो जाएगी, तो बारह में भी तीन बार जाएगा और जीरो, तीन सौ तीस आ जाएगा। अब हम तीन सौ तीस को पांच हजार से गुणा कर देंगे, तो तैतीस को हम पांच से गुणा कर लेते हो, तो पांच तिरी पंद्रह और फिर पंद्रह और एक सोलह, यानी कि एक सौ पैंसठ, और चार इसके जीरो लगा देंगे, एक दो तीन और चार, गुणा आप कैसे भी कर सकते हैं। तो ये आ गया सोलह लाख पचास हजार रुपए।
इसके ऊपर जो ऐड किया जाएगा इस त्रिभुज के ऊपर तीन महीने के लिए, तो तीन महीने का किराया कितना देना होगा, सोलह लाख पचास हजार रुपए देना पड़ेगा। तो इस तरह से आपको प्रश्न नंबर दो है उसको हल करना है। पहले आपको ये जो त्रिभुज दिया गया है इस पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है, फिर आपको तीन महीने का किराया निकालना है। तो तीन महीने का किराया कितना हुआ, मतलब कि एक मीटर स्क्वायर का निकालना है आपको। तो एक मीटर स्क्वायर का आएगा पांच हजार बटे चार, फिर उसको जो भी हमारा क्षेत्रफल है तेरह सौ बीस उससे गुणा कर देंगे तो तीन महीने का जो किराया है वो आ जाएगा। तो मेरे ख्याल से प्रश्न नंबर दो का हल आपको कंप्लीट समझ में आ गया होगा। फिर भी इसके बारे में कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना। इस चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.